तो आप सभी साथियों को बहुत बहुत नमस्कार। आज के इस लेट नाइट सेशन में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। आशा करता हूँ कि मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही होगी और आप सभी शानदार तरीके से अपने promotion exam की तैयारी कर रहे होंगे और जब जैसा समय मिला आप अपने promotion एग्जाम्स के लिए नोट्स बना रहे होंगे और जो ट्रेंडिंग टॉपिक्स मैंने आपको सुझाया है उन पर जो है पढ़ाई कर रहे होंगे। लेटेस्ट टॉपिक आपके लॉगिन सेक्शन में जाके आप अपने समयानुसार जो है उसको पढ़ रहे होंगे, नोट्स बना रहे होंगे, अभ्यास कर रहे होंगे और समझ रहे होंगे, दोहरा रहे होंगे। इसी कामना के साथ अभी आज के इस सेशन में हम लोग बात करेंगे केनरा बैंक के बारे में। ये स्पेशल सेशन है जिसमें हम बिजनेस परफॉर्मेंस के बारे में बात करेंगे। साथियों, जब भी हम promotion exam देते हैं तो जैसा कि मैंने आप सभी साथियों को बताया, पाँच धुरी को देखकर ये बिजनेस रिलेटेड चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं और promotion exam के लिए वो चीज़ें आकलन की जाती हैं। जैसे पहला आरबीआई के सर्कुलर जो इम्पोर्टेंट ध्यान देना है, दूसरा आपका जनरल Banking जिसकी धुरी पर बैंक चलती हैं, तीसरा इंटरनल Banking जो हमारे बैंक का बोर्ड ऑफ डायरेक्टर है पॉलिसी बनाता है और बैंक कैसे परफॉर्म कर रहा है, और चौथा जो है जो सरकार की योजनाएँ हैं जो बैंक से होके कोरिलेट होके समाज को समर्पित की जाती हैं, और पांचवा करंट अपडेट। तो ये पाँच चीजें आप अगर देख पाते हैं और इनके ट्रेंड को समझ पाते हैं तो आप promotion exam में हँसते हँसते सफल हो जाएँगे। दूसरा, आपको सामना करना है अधिकतम सौ सवाल या डेढ़ सौ सवाल। अगर आरआरबी की बात करें तो वहाँ पर तो आपको कम सवाल का सामना करना पड़ता है। सिक्सटी जो है जनरल Banking का है और फोर्टी जो है लैंग्वेज का होता है। लेकिन जो नेशनलाइज बैंक होते हैं उनमें थोड़े ज़्यादा सवाल आते हैं। तो ये जो सेशन होगा केनरा बैंक के लिए स्पेशल होगा, इसमें आपको एक दिशा मिलेगी कि किसी बिजनेस को पढ़ने के लिए हमको क्या-क्या चीज़ें देखनी होती है, क्योंकि जो इंटरनल सेशंस होते हैं, इंटरनल सेशंस की शुरुआत होती है बिजनेस परफॉर्मेंस से। तो आज हम लोग इसी कड़ी में केनरा बैंक के इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस के बिजनेस जानेंगे। लेकिन साथ में ये प्रश्न ये भी उठता है कि ये बिजनेस कौन से साल का पूछेगा। तो ज़्यादातर में पचानवे परसेंट सवाल में बिजनेस परफॉर्मेंस जो है बैंकों के लिए महत्वपूर्ण होता है वो इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस, क्योंकि ये शेयर होल्डर्स के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए ये मार्च के जो लेखाबंदी के आधार पर बैंकों के परफॉर्मेंस किए जाते हैं। इसीलिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है मार्च क्लोजिंग का जो बिजनेस फिगर होता है। तो इसीलिए पचानवे परसेंट सवाल जो आए हुए हैं वो मार्च के आए हैं। किसी किसी बैंक में सितंबर का या जो लेटेस्ट अगर कोई एनालिस्ट आया है, एनालिसिस आया है या प्रेजेंटेशन आया है, उसके आधार पर सवाल पूछा गया है। तो आज सबसे पहले हम लोग देखेंगे 31 मार्च में केनरा बैंक का बिजनेस परफॉर्मेंस कैसा रहा। देखिए हमारे नितिन पटेल जी भी जुड़ गए हैं, राजू नैन भी जुड़ गए हैं। वाह क्या ठंडी है। हम्म तो ठंडी के साथ साथ हम लोग जो हैं ये देखिए, हाँ नितिन पटेल जी कितना टेम्परेचर है नितिन पटेल जी? हम्म कितना टेम्परेचर है आपके यहाँ का?
आवाज क्लियर नहीं आ रही सर।
आवाज क्लियर नहीं आ रही है? ओके ओके, कितना टेम्परेचर है आपके यहाँ? अच्छा आवाज ही नहीं आ रही उनकी, कोई बात नहीं। तो यहाँ जहाँ मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पर आप देख सकते होंगे 9 डिग्री टेम्परेचर है, मैं जहाँ पर से बात कर रहा हूँ। और आप अपना अपना टेम्परेचर जो है चैट बॉक्स पे लिख दीजिएगा तो मैं देख लूँगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं इस कम टेम्परेचर में भी इस बिजनेस परफॉर्मेंस के टेम्परामेंट को देखने के लिए, इसके टेम्परेचर को देखने के लिए। राजू नैन जी 12 लिखते हैं, बहुत बढ़िया। तो <clears throat> यहाँ पर बिजनेस परफॉर्मेंस की बात करेंगे केनरा बैंक का। तो बिजनेस परफॉर्मेंस देखिए केनरा बैंक का, ग्लोबल बिजनेस अगर देखेंगे तो केनरा बैंक का जो ग्लोबल बिजनेस होगा, टोटल बिजनेस फिगर होगा वो आपका 31 मार्च 2022 का अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़। कितना राजू नैन जी, कितना ग्लोबल बिजनेस है केनरा बैंक का?
अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ सर।
कितना बड़ा बैंक है आप सोचो। बिजनेस का मतलब क्या हुआ कि लोगों का पैसा कितना जमा है इनके पास और इन्होंने कितना लोन दिया है, वो आगे तो हम लोग डिटेल पढ़ेंगे ही। लेकिन अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ का बिजनेस बहुत बड़ा बिजनेस है। तो ये प्राउड फील होना चाहिए कि अगर आप जो केनरा बैंक के साथ ही जुड़े हैं, हो सकता है नहीं भी जुड़े हों, लेकिन हमने ये राजू नैन और इनको नितिन पटेल जी को बोला है कि थोड़ी देर सेशन तक जगते रहें, क्योंकि दो जने कम से कम जगेंगे तो ये सेशन रिकॉर्ड हो जाएगा। तो ये देखो, इसको समझने के लिए कि आप अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ का बिजनेस करते हैं, है ना। और ये अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ की अगर बिजनेस की बात करें और आज के बिजनेस की बात करें सितंबर में, तो सितंबर में केनरा बैंक का बिजनेस हो गया उन्नीस लाख अंठावन हजार एक सौ ग्यारह करोड़। कितना हो गया? उन्नीस लाख अंठावन हजार एक सौ ग्यारह करोड़। मतलब ये छह महीने में राजू नैन जी, छह महीने में एक लाख करोड़ का बिजनेस बढ़ गया। हेलो राजू नैन जी, छह महीने में एक लाख करोड़ का बिजनेस बढ़ गया,
अच्छा ग्रोथ है सर, बढ़िया ग्रोथ।
जबरदस्त ग्रोथ है।
तो ग्लोबल बिजनेस अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार करोड़ है। अभी Examination में एक बात नया एक चीज देखा गया है कि ऐसे नहीं पूछेगा कि आपका बिजनेस कितना है तो आपको अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पांच सौ छप्पन नहीं, वो क्या पूछेगा मालूम है राजू नयन जी? वो पूछ रहा
रेंज में पूछेगा सर, रेंज में।
रेंज में। वो क्यों पूछ रहा है रेंज में? क्योंकि क्वार्टर वाइज से बैलेंस शीट जारी हो रहा है, हो रहा है ना? तो क्वार्टर वाइज बैलेंस शीट जारी हो रहा है, तो रेंज क्या पूछेगा, ये मार्च का बेस लेता है, अट्ठारह लाख से लेके बीस लाख के बीच में बिजनेस से बोलेगा, क्योंकि जिस समय एग्जाम दे रहे होगे उस समय वो बीस लाख हो गया होगा, ये दिसंबर है और आपका बैलेंस शीट पब्लिश हुआ कितना, आपका ये बैलेंस शीट पब्लिश हुआ सितंबर का। तो अभी इस फाइनेंशियल ईयर में जितने भी promotion exam हुए हैं उनमें ये देखा गया है कि उसमें पूछता है कि आपका ग्लोबल बिजनेस किस रेंज में है, तो आपने क्या करना है, उसको बताना है कि रेंज कितना है। तो देखिए अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ ये मार्च में था, अभी उन्नीस लाख ग्यारह, उन्नीस लाख छप्पन हजार एक सौ ग्यारह है, तो अट्ठारह लाख से लेके बीस लाख के रेंज में बिजनेस है। तो इस पूरे स्क्रीन में से आपको ग्लोबल बिजनेस याद रखना है, तो अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ याद रखना है, बाकी चीजें याद नहीं रखेंगे तो भी चलेगा। तो इस पूरे स्क्रीन में से आपको ग्लोबल बिजनेस याद रखना है। अगला महत्वपूर्ण स्क्रीन है ये, वाह, ये स्क्रीन अगर याद कर लिए तो पूरा हो गया है ना राजू नयन जी। वो दस चीजें मैं बोलता हूँ, दस चीजें क्या क्या हैं थोड़ा आप बता दीजिए।
बिल्कुल सर।
किसी भी बैंक को जानने के लिए दस चीज मैं बोलता हूँ कि दस चीज को अगर जान लिए तो आप अपने बिजनेस को जान लोगे। क्या क्या बताओ जरा, बात करते करते पढ़ते हैं।
Deposit, advance,
okay,
NPA, CD ratio,
हाँ, हम्म,
provision percentage.
मतलब जो चीज आप कह रहे हैं सारा स्क्रीन पर है यहाँ पर। अगर ये स्क्रीन पढ़ लिए तो पूरा बिजनेस याद हो जाएगा।
जी।
पहला चीज राजू नयन जी ने बताया टोटल बिजनेस। तो टोटल बिजनेस हम Canara Bank का देख लिए मार्च 2022 को अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ है। और दूसरा महत्वपूर्ण चीज होता है बिजनेस में से जमा कितना है, टोटल डिपॉजिट, टोटल एडवांसेस कितना है, कासा परसेंटेज कितना है, सीडी रेशियो कितना है, फिर आपका प्रोविजन कवरेज रेशियो कितना है, सीआरएआर कितना है, नेट NPA कितना है, प्रॉफिट कितना है, और आपका capital to risk weighted asset ratio कितना है। इतना अगर जान लिए तो आपका पूरा बिजनेस फिगर याद हो जाता है। और ये स्क्रीन पर देखिए अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ का बिजनेस करते हैं, जिनमें से आपका ग्रॉस एडवांस कितना है, सात लाख इकतालीस हजार एक सौ सैंतालीस करोड़ है। ठीक है राजू नयन जी, अट्ठारह लाख का बिजनेस करते हैं तो इसको आठ लाख मान लें हम, सात लाख को, तो आठ लाख ये क्या करते हैं, एडवांस दिए हैं, तो दस लाख लोगों का डिपॉजिट होगा।
बहुत ही शानदार है ना। इसका सीडी रेशियो कितना आ रहा है इनका? एटी परसेंट के आसपास आ रहा है सीडी रेशियो, तो 80 परसेंट के पास आ रहा है। और सबसे बड़ी बात, इनका नेट NPA बहुत कम है, तो ये इनका प्रॉफिट भी बहुत ज़्यादा होगा। प्रॉफिट देखिए, net profit year to year एक हज़ार छः सौ छियासठ crore, one thousand six hundred sixty six crore का ये नेट प्रॉफिट है ईयर टू ईयर, सोलह सौ छियासठ करोड़ का प्रॉफिट है। तो इस पूरे स्क्रीन में आपको याद रखना पड़ेगा नेट प्रॉफिट का अमाउंट। तो नेट प्रॉफिट कितना है राजू नयन जी, Canara Bank का साल भर का नेट प्रॉफिट कितना है?
सोलह सौ छियासठ करोड़ सर।
सोलह सौ छियासठ करोड़। तो ये सिर्फ सोलह सौ छियासठ करोड़ है, इतना कम इसलिए दिख रहा है क्योंकि बैंक का NPA भी बढ़ा होगा। क्योंकि बैंक का देखिए लगभग मतलब समझ लो 80 परसेंट जो है वो एडवांसेस है। टोटल बिजनेस जो आता है, टोटल बिजनेस है अट्ठारह लाख करोड़, उसमें से आठ लाख करोड़ एडवांसेस है, दस लाख करोड़ डिपॉजिट है, तो 80 परसेंट का सीडी रेशियो है, क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो।
इनका प्रोविजन भी तो बहुत ज्यादा हुआ है सर।
प्रोविजन ज़्यादा हुआ है चौरासी परसेंट।
ऑपरेटिंग प्रॉफिट है छह हजार दो सौ दो करोड़ और नेट प्रॉफिट है सोलह सौ छियासठ करोड़, यानी कि लगभग पांच हजार करोड़ जो है ये प्रोविजन कर चुके हैं।
यस, प्रोविजन इसलिए किए हैं क्योंकि इन्होंने जो लोन दिया है वो लोन का परफॉर्मेंस अच्छा नहीं रहा होगा, वो NPA में स्लिप हो रहे हैं, स्लिप हुए हैं, इसीलिए इनको प्रोविजन किया गया पाँच हज़ार करोड़। अगर इस अच्छे NPA स्लिप नहीं हुए रहते तो ये सोलह सौ छियासठ करोड़ भी बढ़ जाता, क्योंकि इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट हुआ छः हज़ार दो सौ दो करोड़। तो क्या होता है, हमारी इनकम, इनकम में से एक्सपेंडिचर घटा देते हैं तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आता है।
बिल्कुल sir.
फिर उनमें से क्या होता है कि हम प्रोविजन में, प्रोविजन में लगा देते हैं पैसा। तो सोचिए छः हज़ार करोड़ में से हमारा दो हज़ार करोड़, मतलब चार हज़ार करोड़ हमारा प्रोविजन हो गया। चार हज़ार करोड़ जो है डूब सकता है, रिस्क है, इसलिए हमारी गाढ़ी कमाई में से हम उसको प्रोविजन करते हैं। और प्रोविजन जो है पीसीआर कितना होना चाहिए मिनिमम, किसी भी बैंक के लिए मिनिमम जो थ्रेशोल्ड लिमिट है क्या है पीसीआर का? सेवेंटी परसेंट होना चाहिए, सेवेंटी परसेंट होना चाहिए, Seventy percent होना चाहिए, सेवेंटी परसेंट से कम पीसीआर नहीं होना चाहिए।
Eleven eleven point five zero sir.
पीसीआर का मतलब होता है प्रोविजन कवरेज रेशियो। तो लेकिन यहाँ का प्रोविजन कवरेज रेशियो है eighty four point one seven percent. तो इस बैंक का हमको इस सीट में से क्या जानना है, पहला तो बिजनेस जानना है, टोटल, टोटल बिजनेस है अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़, जो बहुत अच्छा है। दूसरा जानना है इनका नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट है एक हजार छः सौ छियासठ करोड़, ये, ये जान गए। फिर तीसरा जानना है इनका एडवांसेस, एडवांसेस है सात लाख इकतालीस हजार एक सौ सैंतालीस crore, seven lakhs forty one thousand one hundred forty seven crore. और ग्रास एडवांसेस में जो ग्रोथ हुआ है वो ग्रोथ हुआ है nine point seven seven percent, दस परसेंट लगभग का ग्रोथ हुआ है एडवांसेस में।
तो ये ग्रोथ भी बहुत अच्छा माना जाता है। और बाकी बचा हुआ हिस्सा जो है आपका डिपॉजिट होगा, मतलब इसको मोटे तौर पे अगर आठ लाख करोड़ एडवांसेस मानेंगे और टोटल बिजनेस अट्ठारह लाख करोड़ है तो आपका दस लाख करोड़ जो है लोगों का जमा है, आठ लाख करोड़ आपने पब्लिक को लोन दिया है। और कासा परसेंटेज देखिए इनका, कासा पर कासा का अमाउंट दिया, परसेंटेज नहीं है ये कासा का अमाउंट दिया तीन लाख अड़सठ हजार सात सौ बत्तीस। तो तीन लाख अड़सठ हजार सात सौ बत्तीस अगर मैं कासा परसेंटेज वाइज निकालूं, ये तो ग्रोथ दिया है, तो परसेंटेज वाइज निकालें तो दस लाख करोड़ का डिपॉजिट है, उनमें से चार लाख करोड़ लगभग चालीस परसेंट के आसपास इनका कासा परसेंटेज है। तो कासा परसेंटेज भी इनका कम है अभी के इंडस्ट्री में देखिए, क्योंकि कई ब्रांचेस, कई बैंकें जो हैं बहुत ज़्यादा कासा परसेंटेज के साथ काम कर रहे हैं। इनका अब याद रखना है आपको नेट NPA. नेट NPA कितना है इनका बताइए राजू नैन जी।
बहुत कम है सर, 2.65% जो कि तीन परसेंट से नीचे है, जो कि अच्छा माना जाएगा सर।
वाह, बहुत अच्छा माना जाएगा। अगर नेट NPA थ्री परसेंट से कम है तो एकदम नंबर वन स्टैंडर्ड का माना जाएगा, एक नंबर स्टैंडर्ड, मतलब बहुत ही अच्छा माना जाता है। तीन परसेंट से ऊपर जहां हुआ और छह परसेंट तक टच कर गया, तीन परसेंट से ऊपर थोड़ा सा अच्छा नहीं माना जाता है। छह परसेंट तक चला गया तो बिल्कुल अच्छा नहीं माना जाएगा, छह परसेंट से ऊपर चला गया तो बिल्कुल खराब माना जाएगा, और तीन परसेंट से नीचे है तो, तो एक्सीलेंट माना जाएगा। ये जो नेट NPA है ये 2.65% है, ये प्रोविजन बढ़ा दिया गया, इसकी वजह भी होगी, है ना, नेट NPA, क्योंकि ग्रॉस NPA कितना है देखो 7.51, तो ग्रॉस NPA जो है वो 7.51 है, ये भी अच्छा माना जाएगा, उतना खराब नहीं माना जाएगा, क्योंकि ग्रॉस NPA दस पर छः परसेंट से दस परसेंट के बीच में होना, छः से नीचे हो तो और बेस्ट है, छः से नीचे हो, लेकिन छः से दस परसेंट के बीच में हो होता है तो इसको अच्छा माना जाता है। दस परसेंट से ज़्यादा हुआ तो बहुत ही खराब माना जाता है। तो ग्रॉस NPA इनका है seven point five one percent और नेट NPA है two point six five percent. तो इनमें हमारे साथियों को याद रखना पड़ेगा नेट NPA Canara bank का कितना था, तो two point six five percent net NPA था, ये याद रखना पड़ेगा। दूसरा महत्वपूर्ण इसमें इनको याद रखना पड़ेगा कि पीसीआर प्रोविजन कवरेज रेशियो कितना है। प्रोविजन कवरेज रेशियो 84.17% है, 84.17 17% है। क्या होता है, जितने भी लोन होते हैं उनमें प्रोविजन करना पड़ता है, तो प्रोविजन करना पड़ता है तो कितना प्रोविजन किया हुआ है वो परसेंटेज है। तो प्रोविजन कवरेज रेशियो 84.17% है। अब इसको जो है बहुत ही अच्छा माना जाएगा क्योंकि ये 70% कम से कम होना चाहिए। और एक महत्वपूर्ण चीज है C R A R, C R A R capital to risk weighted asset ratio. ये सी आर ए आर क्या होता है राजू नैन जी? सी आर ए आर क्या होता है?
Capital to risk weighted asset ratio sir.
Asset ratio मतलब capital to risk weighted asset ratio. Bank जितना भी एसेट बनाती है उसमें रिस्क होता है। क्यों? क्योंकि बैंक का एसेट किसी दूसरे के पास रहता है, उससे आय कमाते हैं। तो जब दूसरे के पास रहता है तो हम इसको रिस्क मानते हैं। हर एसेट का थोड़ा थोड़ा रिस्क होता है, लेकिन सारे रिस्क को इकट्ठा करके बेसेल्स कमेटी के सिफारिश के आधार पर आरबीआई कहती है कि आपके पास कुछ पूंजी रखिए साहब। तो वो पूंजी कितना रखना है? 11.50 परसेंट रखना है। और इन साढ़े ग्यारह।
साढ़े ग्यारह परसेंट।
इनका सी आर आर कितना है?
फोर्टीन पॉइंट नाइन जीरो, जो कि बहुत बढ़िया है सर, बेटर।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया है ना, ये अच्छा है, बहुत अच्छा है। तो इसके लिए तालियाँ बजा दें, हम दो ही लोग हैं स्क्रीन पर, है ना, ताली बजा देते हैं। हेलो पटेल जी, नितिन पटेल जी, ताली बजा दीजिए, ताली बजा दीजिए पटेल जी। हाँ ताली बजाए बजाए, उन थोड़ा दूर रहते हैं ना, उनके पास देर पहुँचता है।
शंकर जी नहीं है सर, शंकर जी रहते तो बड़ा खुश होते।
हाँ वो कल खुश होंगे।
सर मैं भी हूँ सर, नमस्कार सर।
नमस्ते जी, कौन सा बोल रहे हैं?
सर शंकर।
शंकर, शंकर जी है ना, ये दूसरे शंकर जी हैं, है ना। वो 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 रेगुलर रेगुलर रहते हैं और ये सोमवार सोमवार को रहते हैं।
जी सर जी।
ये जो शंकर जी अभी जुड़े हैं ना, शंकर लाल जी हैं, है ना, शंकर लाल जी है ना।
जी सर जी।
हाँ ये शंकर लाल जी जो हैं ये आ, मतलब सोमवार सोमवार जुड़ते हैं और वो शंकर लाल जी प्रतिदिन वाले हैं, है ना, ये बात है। हम्म चलिए कोई बात नहीं।
जी सर।
तो आ, इस स्क्रीन में से अच्छा लग रहा है आपको शंकर जी, आपका बैंक का नाम आ रहा है तो?
हाँ सर, बहुत समय के बाद आया सर, एक साल बाद आया है।
वाह क्या बढ़िया है। हम्म और तो ये हुई ना बात, है ना, लाने वाले भी आप ही होंगे फिर। हम्म क्योंकि आप लोग आते हैं तो सेशंस आते हैं। तो इस पूरे स्क्रीन में से हमें क्या याद रखना है?
जी सर।
Total business figure Canara bank का अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़। नेट प्रॉफिट याद रखना है एक हजार छह सौ छियासठ करोड़। ग्रॉस एडवांसेस सात लाख इकतालीस हजार एक सौ सैंतालीस करोड़ है और ग्रॉस एडवांसेस में ग्रोथ है nine point seven seven percent. Net NPA two point six five percent. CASA percentage नहीं दिया है, आगे परसेंटेज पर भी चर्चा करेंगे हम लोग। ग्रॉस NPA जो है seven point five one percent, ये याद नहीं रखेंगे तो भी चलेगा, लेकिन नेट NPA और ग्रॉस NPA दोनों में से कभी भी कुछ पूछ लेता है, ज़्यादातर नेट NPA ही पूछता है। प्रोविजन कवरेज रेशियो ये पूछता है 84.17 परसेंट और सीआरएआर पूछता है प्राय, वो है 14.90 परसेंट। और अभी इस फाइनेंशियल ईयर के लिए तो सीआरएआर सभी बैंक बैंकर साथियों को याद रखना चाहिए क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, सीआरएआर 14.90। ये केनरा बैंक का है, बाकी बैंकों का अपना अपना है वो याद रखेंगे। स्टैंडर्ड होना चाहिए 11.50 परसेंट। अब अगला आते हैं, अगले स्क्रीन पर पढ़ते हैं। ये है आपका सी आर ए आर का जो है ईयर वाइज बाइफर्केशन दिया है फाइनेंशियल रेशियो का। तो अगर फाइनेंशियल ईयर 2022 को देखेंगे तो C R A R fourteen point nine zero percent है और पिछले साल का thirteen point eight one eight percent था, याद रखने की जरूरत नहीं। इसमें से सिर्फ सी आर ए आर याद कर लीजिए, वो भी अभी का 14.90। नेट NPA 2.65 याद रखिए, पिछले साल 3.82 था, बाकी याद रखने की जरूरत नहीं। पीसीआर प्रोविजन कवरेज रेशियो इस बार 84.17% है, पिछले साल 79.68 परसेंटेज था। और ये आता है सीडी रेशियो। सीडी रेशियो आपको याद रखना है। CD ratio Shankar ji, CD ratio है 68.22%। सीडी रेशियो क्या है? Credit to deposit ratio. Credit to deposit ratio इसको बोलते हैं सीडी रेशियो। तो आपका जितना जो क्रेडिट है बैंक ने दिया है और जितना डिपॉजिट है उसको डिवाइड कर देंगे तो सीडी रेशियो आ जाता है। तो सीडी रेशियो आपका है 68.22% है और इसको कैसे मानेंगे शंकर जी? सीडी रेशियो आपका अड़सठ दशमलव दो दो परसेंट है। इसको किस कैटेगरी में रखेंगे? अच्छा, बहुत अच्छा कि खराब, बहुत खराब? हाँ जी, इसको मानेंगे बहुत अच्छा मानेंगे, इसको मानेंगे बहुत अच्छा। आपका सीडी रेशियो है साठ परसेंट से अच्छा है, मतलब बहुत अच्छा माना जाता है, बशर्ते आपका क्रेडिट क्वालिटी अच्छा हो। क्रेडिट क्वालिटी अच्छा हो तो क्वालिटी अच्छा होगा तो क्या होगा? NPA नहीं होगा। तो ये सीडी रेशियो क्या होता है? जो पब्लिक से हमने पैसा इकट्ठा किया है उसी को लोन के रूप में बांटते हैं तो सीडी रेशियो होता है। तो इसको 68.22% आपका फाइनेंशियल रेशियो है सीडी रेशियो, तो इसको अच्छा माना जाएगा। अब आता है नेट प्रॉफिट। देखिए नेट प्रॉफिट जो है साल भर का पाँच हजार छह सौ अठहत्तर करोड़ है पूरे फाइनेंशियल ईयर का, और नेट प्रॉफिट पिछले साल था दो हजार पाँच सौ अंठावन करोड़। और जो पहले स्क्रीन पर नेट प्रॉफिट चर्चा किए हैं वो नेट प्रॉफिट है आपका क्वार्टर का सोलह सौ छियासठ रुपये था वो क्वार्टर का। और अगर पूरे फाइनेंशियल ईयर का प्रॉफिट देखेंगे तो पाँच हजार छह सौ अठहत्तर करोड़ है पूरे साल का। तो ये आपका पाँच हजार छह सौ अठहत्तर करोड़ ये नेट प्रॉफिट है। <clears throat> अब बिजनेस परफॉर्मेंस में जो चीज़ें देखनी है आपको, अभी पहले स्क्रीन में तो बहुत सारी चीज़ें आपने जान लिया क्या क्या चीज़ें आपको ध्यान देनी है। अब हम बिजनेस परफॉर्मेंस में देखेंगे इस पूरे स्क्रीन में से, तो इसमें आपको इम्पोर्टेंट चीज़ें क्या देखनी है। ग्लोबल बिजनेस, ग्लोबल बिजनेस अठारह लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़, और बाकी ओवरसीज डोमेस्टिक नहीं भी याद करेंगे तो चलेगा, लेकिन टोटल बिजनेस आपके बैंक का है अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ मार्च 2022 को।
और उस अट्ठारह लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ में से जो डिपॉजिट है, जो डिपॉजिट है वो है दस लाख छियासी हज़ार चार सौ नौ करोड़ और जो एडवांसेस है वो सात लाख इकतालीस हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़। तो आप देखिए टोटल बिजनेस है आपका अट्ठारह लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़, जिसमें से दस लाख छियासी हज़ार चार सौ नौ करोड़ जो है डिपॉजिट है और सात लाख इकतालीस हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ जो है एडवांसेस है। तो आपको इस पूरे स्क्रीन में से तीन चीज़ें, चार चीज़ें याद रखनी है। टोटल बिजनेस अट्ठारह लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़, टोटल डिपॉजिट दस लाख छियासी हज़ार चार सौ नौ करोड़, टोटल एडवांसेस सात लाख इकतालीस हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ और आपका सीडी रेशियो जानना है अड़सठ दशमलव दो दो percent, sixty eight point two two percent. और अगर ग्रोथ याद रखना है तो आपको डिपॉजिट में, बिजनेस में और एडवांसेस में ग्रोथ जरूर याद रख लीजिए। तो एडवांसेस में ग्रोथ 9.77 परसेंट का है, डिपॉजिट में ग्रोथ 7.47 परसेंट का है और आपका ग्लोबल बिजनेस में ग्रोथ है 8.39 परसेंट का। तो 8.39 परसेंट का ग्रोथ है ग्लोबल, जो कि बहुत अच्छा माना जाएगा क्योंकि आपका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा है बिजनेस का, तो इसमें परसेंटेज वाइज बहुत फ़र्क पड़ जाता है। आप देखिए देखिए ना, अट्ठारह लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़ ये मार्च में था और अभी बढ़ के उन्नीस लाख ग्यारह हज़ार कितना हो गया अभी, मैं कितना बताया था, उन्नीस लाख अंठावन हज़ार एक सौ ग्यारह हो गया। तो उन्नीस लाख अंठावन हज़ार एक सौ ग्यारह हो गया अभी बिजनेस। तो कितना स्पीड से बढ़ रहा है। तो इस पूरे स्क्रीन में से केनरा बैंक का बिजनेस है अट्ठारह लाख सत्ताईस हज़ार पाँच सौ छप्पन करोड़, जिसमें लोगों का जमा है दस लाख छियासी हज़ार चार सौ नौ करोड़ और केनरा बैंक ने लोगों को लोन के रूप में सात लाख इकतालीस हज़ार एक सौ सैंतालीस करोड़ दिया है, CD ratio sixty eight point two two percent. अब बात करते हैं कासा डिपॉजिट के लिए, जहां पर अभी हम लोग चर्चा कर रहे थे। तो इस पर्टिकुलर स्क्रीन में से आपको इतना सारा चीज याद रखने की कोई जरूरत नहीं जो स्क्रीन में दिया है। यहाँ पर सिर्फ आपको टोटल डिपॉजिट याद रखिए। मार्च 22 में टोटल डिपॉजिट है दस लाख छियासी हजार चार सौ नौ करोड़ और ग्रोथ 7.47 परसेंट। इस पूरे स्क्रीन में से सिर्फ एक ही चीज याद रखिए कि आपका टोटल डिपॉजिट है दस लाख छियासी हजार चार सौ नौ करोड़ और टोटल जो ग्रोथ डिपॉजिट में हुआ है 7.47 करोड़। एक और चीज याद रखना होता है, वो होता है कासा डिपॉजिट। <clears throat> कासा डिपॉजिट हमेशा पूछा जाता है कि कासा डिपॉजिट जो है वो कितना होता है किसी बैंक का। क्यों पूछा जाता है राजू नैन जी कासा डिपॉजिट के बारे में? ज़्यादातर इंटरव्यू में भी सवाल पूछते हैं कासा डिपॉजिट के लिए, उसका कारण क्या है?
क्योंकि सर ये प्रॉफिट बुकिंग इसमें होता है सर, इसमें एक्सपेंस कम आता है।
हाँ,
और चूंकि कासा करेंट अकाउंट में तो इंटरेस्ट कस्टमर को देना नहीं होता है, सेविंग अकाउंट में बहुत ही कम उसका लो रेट होता है सर, तो इस वजह से ये बैंक के लिए प्रॉफिट का ये है सर, बिजनेस है कासा डिपॉजिट अगर।
इनका कासा कितना है? कासा है तीन लाख अड़सठ हजार सात सौ बत्तीस करोड़ का कासा है। मतलब इसको परसेंटेज वाइज आंकेंगे कासा को तो thirty five point eight seven percent है। Thirty five point eight seven percent industry में कासा अच्छा माना जाता है, लेकिन चूँकि अभी के कंपटीशन में कासा कई बैंकों का बहुत आगे बढ़ गया है, चौवन परसेंट पचपन परसेंट भी कासा बढ़ गया है। मतलब आप लोग तो बहुत सारे बैंकों का मैं ऐसे एनालिसिस करता हूँ तो देखे होंगे कई बैंकों का पचास परसेंट भी ऊपर से कासा रहता है। तो इनका कासा है thirty five point eight seven percent, मतलब सौ रुपये कोई जमा करने आता है तो इनका पैंतीस रुपये करंट अकाउंट सेविंग अकाउंट में रहता है, बाकी जो पैंसठ रुपये है वो एफडी में चला जाता है। तो यहाँ का कासा thirty five point eight seven percent है। कासा इसलिए इम्पोर्टेंट है कि अगर आपके बैंक का कासा अच्छा है, इसका मतलब आपका बेहतर ग्राहक सेवा अच्छा है। कासा में इसलिए पैसा रखता है राजू नयन जी कोई, क्योंकि वो किसी भी समय आए पैसा निकाल सकता है, बार बार बैंक आना चाहता है। तो बार बार बैंक कौन आना चाहेगा? जब आपकी सर्विसेज अच्छी होंगी, आपके प्रोडक्ट अच्छे होंगे। आप एक करंट अकाउंट होल्डर, एक सेविंग अकाउंट होल्डर कितनी बार ट्रांजेक्शन करता है, लेकिन टर्म डिपॉजिट वाला कितने बार ट्रांजेक्शन करेगा? हाँ पटेल जी, कितने बार ट्रांजेक्शन करेगा? एक बार जमा करेगा, एक बार निकालेगा, दो ही बार करेगा, है ना, या रिन्यूअल करेगा। लेकिन करंट सेविंग में क्या होता है, वो बार बार आते हैं। तो ये दिखाता है कि आप अगर कासा अच्छा है ना तो आपका ग्राहक सेवा भी अच्छा है, और कासा अच्छा है तो आपका प्रॉफिटेबिलिटी भी अच्छा होगा, क्योंकि कासा में खर्चा कम पड़ रहा है, उसको लोन दे रहे हैं वो ज्यादा होगा। तो आपका कासा परसेंटेज है thirty five point eight eight और आपका टोटल डिपॉजिट है दस लाख छियासी हजार चार सौ नौ करोड़ और एडवांसेस है सात लाख इकतालीस हजार एक सौ सैंतालीस करोड़, टोटल बिजनेस है अठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़। अब आते हैं, ये देखिए कासा परसेंटेज आगे स्क्रीन में दिया है थर्टी फाइव पॉइंट
हमारे बैंक का भी सर कासा परसेंट बहुत बढ़िया है,
कितना है?
sixty six point three five percent.
वाह बहुत बढ़िया, मैंने तो आपकी तारीफ की थी स्क्रीन पर, है ना। वाह बढ़िया, कौन सी चक्की का आटा खाते हो पूछा था ना कि कासा परसेंटेज इतना ज्यादा है, तो सिक्सटी परसेंट का कासा तो मानना पड़ेगा। हम्म, मतलब समझ लो कि ग्राहक आता है तो उसको बढ़िया से आप व्यवहार करते हो, ग्राहक का जो है सेविंग अकाउंट में पैसा रखता है आपके यहाँ, तो थोड़ा ये फर्क पड़ जाता है कि जो है लोग कासा में ज़्यादा रख रहे हैं तो क्या क्या फर्क पड़ता है आप लोग बराबर जानते भी हैं। <clears throat> तो कासा देखिए यहाँ पर thirty five point eight eight percentage है और आ, बाकी हाउसिंग लोन, रिटेल लोन अभी कोई सवाल इससे नहीं पूछा जाता है। कासा परसेंटेज को याद रखिए, इस स्क्रीन में से कासा परसेंटेज। <clears throat> अगला स्क्रीन देखिए, ये वाला स्क्रीन है इसमें एडवांसेस के बारे में बात कही गई है। तो एडवांसेस के बारे में जब भी बात कहते हैं तो एडवांसेस में ये आपको रिटेल को ज़्यादा जोर दिया जाता है कि आपका रिटेल कितना है। रिटेल मतलब इसको राम क्रेडिट बोलते हैं। राम का मतलब होता है रिटेल लोन्स, एग्रीकल्चर और एमएसएमई, है ना। तो रैम क्रेडिट बोलते हैं, राम क्रेडिट, रैम क्रेडिट। तो आर का मतलब हुआ रिटेल, ए का मतलब एग्रीकल्चर, एम का मतलब एमएसएमई। तो ये अगर ग्लोबल एडवांस की बात करें, मार्च में सात लाख इकतालीस हजार एक सौ सैंतालीस करोड़ है और इसमें सबसे ज़्यादा जो परसेंटेज है वो एग्रीकल्चर का है। देखिए twelve point seven five percent, twelve point seven five percent ये एग्रीकल्चर का है और एलाइड एक्टिविटी का है। तो इस स्क्रीन से भी ज़्यादा आपको कुछ याद रखने की ज़रूरत नहीं है। रैम क्रेडिट ten point nine four के ग्रोथ के साथ चार लाख इक्कीस हज़ार दो सौ अंठावन करोड़ है। तो सोचिए सात लाख इकतालीस हज़ार में से चार लाख रैम क्रेडिट में है इनका। हालांकि इस पूरे स्क्रीन में से आपको सारी चीज़ें याद रखने की ज़रूरत नहीं है, याद रखना है टोटल एडवांसेस। अब आते हैं अगला स्क्रीन। अब अगला स्क्रीन देखिए, ये आप जानने के लिए अच्छा लगेगा, यहाँ से कोरिलेट कर पाएंगे आपके प्रायोरिटी सेक्टर को। बैंक इतना मेहनत करती है, मैंडेटेड टारगेट बनाती है कि प्रायोरिटी सेक्टर के टारगेट जो हैं वो अच्छा हो जाए। तो प्रायोरिटी सेक्टर के टारगेट कितना होता है नितिन पटेल जी? प्रायोरिटी सेक्टर का टारगेट कितना है नेशनलाइज बैंकों के लिए?
Forty percent.
हाँ, और इनका बैंक कितना टारगेट कितना किया है अचीवमेंट देखो बताओ। Forty nine point six eight percent किया है। कितना किया है? Forty nine point six eight percent किया है।
Forty nine point
हाँ, और एक्चुअल में करना था इनको, अ, मतलब मैंडेटरी है फोर्टी परसेंट, लेकिन इनका पचास परसेंट के आसपास किया, अच्छा है। एग्रीकल्चर में देखिए अठारह परसेंट करना है, लेकिन इनको twenty two point four seven percent किया है एनबीसी का, ये भी बहुत अच्छा है। स्मॉल एंड मार्जिनल फार्मर में कितना करना रहता है Raju Nayan ji? Small and marginal farmer में
Small and marginal farmer sir ten percent.
Ten percent तो दो हज़ार चौबीस में करना है,
अभी सर साढ़े नौ परसेंट।
अभी तेईस में साढ़े नौ, और ये हम किसका अध्ययन कर रहे हैं? बाईस का, तो बाईस में नौ परसेंट करना था,
five.
जी।
तो नौ परसेंट के अगेंस्ट इन्होंने कितना किया है? सोलह दशमलव दो छह परसेंट,
बहुत बढ़िया किया सर, बेहतरीन किया इन्होंने।
है ना, बेहतरीन किया। वीकर सेक्शन में कितना करना है? बारह परसेंट करना था चौबीस में, तेईस में कितना करना है? साढ़े ग्यारह, और बाईस में कितना करना था? ग्यारह परसेंट। इन्होंने कितना किया वीकर सेक्शन में?
Twenty two point four one प्रतिशत सर।
फोर वन तो बहुत अच्छा किया है है ना?
बहुत बढ़िया सर।
पटेल जी ताली बजाओ पटेल जी अच्छा किया तो ताली बजाना पड़ता ना, तारीफ़ करना पड़ता ना। हम्म? हाँ देखो हमारा पटेल जी ताली बजा दिए मतलब नहीं गोटिया है, गोटिया जैसे बैठते हैं ना, गोटिया ऐसे बैठते हैं। हाँ वो क्या बोलते हैं, मोगम्बो खुश हुआ वैसे टाइप की। हम्म तो वीकर सेक्शन में ग्यारह परसेंट का नॉर्म्स था, बारह परसेंट का नॉर्म्स होता है चौबीस में, साढ़े ग्यारह होगा तेईस में, और बाईस का फिगर चर्चा कर रहे हैं तो बाईस में ग्यारह का करना था, लेकिन इन्होंने कर दिया बाईस दशमलव जस्ट दुगुना कर दिया वीकर सेक्शन में, दुगुने से भी ज्यादा। माइक्रो इंटरप्राइजेस का target seven point five zero percent है, लेकिन इन्होंने ten point one six percent किया। तो ये तो प्रायोरिटी सेक्टर का परफॉर्मेंस तो धांसू परफॉर्मेंस है इनका, है ना? इनसे भी पूछना पड़ेगा, कल शंकर जी आएँगे तो उनसे पूछना कौन सी चक्की का आटा खाते हैं। हम्म चलिए बहुत बढ़िया। अब बात करते हैं रिटेल में, देखिए ग्रोथ देखिए क्या छलांग लगाया यार रिटेल में। हम्म इक्कीस और बाईस में देखिए क्या ग्रोथ है, वाह कितना काम किया है जी ये, हैं दस परसेंट का ग्रोथ है। डब्बा देख के पता चलता है कितना सीढ़ी छलांग लगाए, पैर ही ना पहुँचे इतना। मार्च से लेके रिटेल लोन में इन्होंने बहुत ग्रोथ किया है, nine point five one percent का, मतलब दस प्रतिशत का ग्रोथ किया है। हाउसिंग लोन में पंद्रह परसेंट का ग्रोथ किया है, fourteen point seven seven percent. बाप रे कमाल का काम किया है। ये ग्रोथ है इनका रिटेल लोन में और हाउसिंग लोन में, और दोनों सिक्योर्ड लोन होता है। रिटेल लोन तो बहुत अच्छा होता है प्रॉफिट के लिए। अगर सेक्टर वाइज देखेंगे तो ये आपके लिए कोई भी इम्पोर्टेंट नहीं है, इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है Examination के दृष्टिकोण से। अब आते हैं आपका ये इस क्या चीज़ है, guaranteed emergency credit, PM Svanidhi, ये भी ज़रूरत नहीं है पढ़ने के लिए, आपके नहीं पढ़ेंगे तो भी चल जाएगा। अब आइए रेटिंग में, रेटिंग भी आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, रेटिंग भी इसमें से सवाल नहीं पूछेंगे। अब आता है ये रेटिंग से बिल्कुल नहीं सवाल पूछेंगे, इंपॉर्टेंट नहीं है। फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को देखते हैं, फाइनेंशियल परफॉर्मेंस किस तरह का है। टोटल इनकम, टोटल इनकम ये देख लीजिए साल भर का, साल भर में बैंकों की असली कमाई क्या होती है राजू नैन जी? असली कमाई होती है, क्या होती है, कितनी कमाई होती है, कितनी कमाई होती है बैंकों में?
नेट प्रॉफिट ही हुआ ना सर उनका असली कमाई।
नहीं नहीं, तीन तरह का आय होता है, तीन तरह का आय होता है जनरेट करने का। पहला होता है जो एडवांसेस देते हैं उनमें इंटरेस्ट इनकम, ठीक, इंटरेस्ट इनकम होता है। और तीन तरह का आय इसलिए बोलते हैं क्योंकि एक होता है इंटरेस्ट इनकम, एक होता है नॉन इंटरेस्ट इनकम, एक होता है अदर्स इनकम। ये तीन तरह का होता है। तो इंटरेस्ट इनकम में क्या होगा, जब किसी को लोन देंगे तो इंटरेस्ट अर्न होगा, या कहीं हम इन्वेस्ट करेंगे तो इंटरेस्ट अर्न होगा, और अदर इंटरेस्ट इनकम होगा, अदर इंटरेस्ट इनकम होगा। इसके अलावा अगर कहीं कुछ इन्वेस्ट किया है तो इनकम होगा। और एक होता है नॉन इंटरेस्ट इनकम होता है, जैसे फी बेस्ड इनकम जिसमें आपने कमीशन लिया, चार्ज लिया, है ना, सर्विस चार्ज लिया, ट्रेडिंग इनकम किया, रिटर्न आप अकाउंट में रिकवरी आई, तो ये जो है नॉन इंटरेस्ट इनकम है, क्योंकि रिटर्न आप में पहले ही आपने पैसा दे दिया, इंटरेस्ट अर्न तो है नहीं, तो ये आपका अदर इनकम हो गया, नॉन इंटरेस्ट इनकम हो गया। तो इनका देखिए टोटल इनकम जो है इंटरेस्ट में वो है सत्तर हजार के आसपास है, उनहत्तर हजार दो सौ अस्सी करोड़, उनहत्तर हजार चार सौ दस करोड़ का है। और नॉन इंटरेस्ट इनकम जो टोटल है वो है सोलह हजार चार सौ संतानवे करोड़, मतलब सत्तर हजार करोड़ ये ब्याज से कमा रहे हैं और लगभग सोलह हजार पाँच सौ करोड़ जो है ये सर्विसेज से कमा रहे हैं। तो टोटल पचासी हजार नौ सौ मतलब छियासी हजार, सत्तर हजार और सोलह हजार तो छियासी हजार करोड़ ये टोटल कमा रहे हैं इनकम, ये इनकम हो गया। अब आता है जो इनकम में ये ब्रेक, ये ब्रेकअप है, ये ब्रेकअप भी पढ़ने की जरूरत नहीं है कि कितना ट्रेजरीज कमा रहे हैं। अब एक्सपेंसेस, तो कितना रुपए कमाए थे राजू नैन जी इन्होंने ब्याज से, ब्याज से कमाया था सत्तर हजार करोड़ और अदर इंटरेस्ट से कमाया था इन्होंने सोलह हजार करोड़, तो छियासी हजार करोड़ कमाया था। लेकिन अब बैंक का खर्चा क्या है, खर्चा क्या होता है, बड़ा खर्चा राजू नैन जी,
इंटरेस्ट देना होता है सर।
जो डिपॉजिट है उसमें इंटरेस्ट देना है। इनका डिपॉजिट कितना है?
जी, डिमांड और टर्म लोन पे, डिमांड और टर्म डिपॉजिट पे।
हाँ, तो इन, ये ये बैंक का डिपॉजिट कितना है, ये बैंक का जो केनरा बैंक का दस लाख छियासी हजार करोड़ का डिपॉजिट है, है ना। तो उस दस लाख छियासी हजार करोड़ के डिपॉजिट में देखो इन्होंने इंटरेस्ट कितना पे किया है, तिरालीस हजार, तिरालीस हजार मतलब लगभग चार दशमलव सात छः परसेंट जो है ये चार दशमलव तीन परसेंट के आसपास ये साल का दिए हैं। तो तिरालीस हजार छब्बीस, तिरालीस हजार छब्बीस करोड़ ये इंटरेस्ट एक्सपेंसेस है। और ऑपरेटिंग एक्सपेंस है लगभग बीस हजार करोड़। ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस में जो स्टाफ को सैलरी देते हैं, फिर अदर एस्टेब्लिशमेंट चार्ज हैं, रूम का किराया देते हैं, जनरेटर चलाते हैं और एएमसी कराते हैं, जो भी खर्चा है, तो टोटल खर्चा है बीस हजार करोड़ का ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस और इंटरेस्ट पे खर्चा है तिरालीस हजार, मतलब तिरसठ हजार करोड़ का खर्चा है। और आमदनी कितना है, छियासी हजार करोड़। तो छियासी हजार में तिरसठ हजार घटा दो तो तेईस हजार करोड़ का ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट आएगा। तो तेईस हजार करोड़ का ये देखिए छब्बीस हजार करोड़ का इन ये सारा चीज ये क्वार्टर का है ये तो, है ना। तो उनमें से तेईस हजार करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट आ गया। तेईस हजार, ये देखिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट तेईस हजार। क्यों तेईस हजार आया राजू जी? ये इंटरेस्ट में कमाते हैं सत्तर हजार crore, other non interest income में कमाते हैं सोलह हजार करोड़, तो छियासी हजार हो गया। और ये क्या करते हैं, ये खर्चा करते हैं आपका तिरालीस हजार छब्बीस करोड़ जो
इंटरेस्ट पे और ऑपरेटिंग एक्सपेंस पे सर।
हाँ, इंटरेस्ट एक्सपेंसेस पे तिरालीस हजार और बीस हजार करोड़ जो है वो ऑपरेटिंग एक्सपेंसेस पे, सैलरी वगैरह पे, तो तिरसठ हजार। तो छियासी हजार में तिरसठ हजार घटा देंगे तो फिर ये तेईस हजार आ जाएगा। तेईस हजार बच गया इनका ऑपरेटिंग प्रॉफिट। अब इस ऑपरेटिंग प्रॉफिट में प्रोविजन कर दिए सोलह हजार संतावन करोड़ का, तो ये पाँच हजार छह सौ अठहत्तर करोड़ का जो है ये इनका प्रॉफिट हुआ। क्या हुआ? नेट प्रॉफिट हुआ। और जो सोलह हजार सोलह सौ छियासठ देखे थे वो एक क्वार्टर का है और ये साल भर का है, ये चार क्वार्टर का है।
सर इनका जैसे ऑपरेटिंग प्रॉफिट के बाद जो प्रोविजन इन्होंने किया सोलह हजार संतावन करोड़ का, उसके बाद सर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम ये क्या है सर?
हाँ, ये होता है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। जैसे मान लीजिए उनमें सैलरी सैलरी बढ़ता है ना, सैलरी सैलरी बढ़ेगा ना, जैसे बाइपार्टाइट सेटलमेंट ड्यू हो गया,
अच्छा अच्छा, ओ, ओ, यानी बाइपार्टाइट बाइपार्टाइट सेटलमेंट का प्रोविजन है क्या सर?
बाइपार्टाइट सेटलमेंट ड्यू हो गया तो प्रोरेटा बेस पे कुछ बढ़ा के रख, जैसे देखते हैं कि पिछले में साल में कितना बढ़ा था तो एक साल का ही खर्चा पड़ेगा।
ओके ओके, कुछ लोगों का जैसे इंक्रीमेंट भी लगता होगा उसका भी होगा,
हम्म। तो ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आइटम है, कुछ चीज़ें प्रोविजन के लिए रखता है वो, जैसे अभी ड्यू हो गया कोई चीज़ और जिसको देना है आज नहीं तो कल देना है और इसी इसी सत्र का खर्चा है तो उसके लिए प्रोविजन करते हैं, ठीक है।
एलएफसी वगैरह हो, एलएफसी वगैरह का खर्च ये सब भी आता होगा।
हाँ, वो ले, ले, जो लेने वाला होगा उसके लिए एक्स्ट्रा एलएफसी वगैरह का नहीं, वो तो प्रोविजन रहता है, वो ले भी सकता है नहीं भी ले सकता है। लेकिन बैलेंस शीट में ये वाला जो है कि जो मैंडेटरी है, जैसे एलएफसी आपने नहीं लिए तो वो नहीं होगा, लेकिन अदर है ये, उसके अलावा कोई प्रोविजन है, ठीक है। या मान लीजिए कोई सा सैंक्शन है और वो खर्चा कर रहे हैं, बिल नहीं दिया है, वो उसके लिए अक्रू डाला है, किया होगा, तो मान के चलो ये बाइपार्टाइट वाले को मान के चलिए ये ज्यादा है, है ना।
Okay sir, thank you.
तो पाँच हजार छह सौ अठहत्तर ये नेट प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट ये पाँच हजार छह सौ अठहत्तर है। इसमें ये होगा, मान लीजिए सैलरी बढ़ गई बाइपार्टाइट में, तो इस आज जो महीने में काम कर रहे हो ना राजू नयन जी, उसका भी तो पैसा देना पड़ेगा ना बैंक को, एरियर के तौर पर देना पड़ेगा ना। तो वो एरियर के तौर पर दिया, वो खर्चा कौन से बैलेंस शीट का है, इस बैलेंस शीट का है, इसलिए उसको प्रोविजन करना होता है। चलिए अगला अगर स्क्रीन पर जाएं तो ये स्क्रीन इंपॉर्टेंट है हमारे साथियों के लिए। टोटल प्रोविजन है सोलह हजार संतावन करोड़ का, और इनका जो नेट एन NPA है यहाँ पर ये प्रोविजन कहाँ कहाँ किया है देख लो, प्रोविजन कहाँ कहाँ किया है। NPA में कितना प्रोविजन किया है, दस हजार करोड़, स्टैंडर्ड एसेट में दो सौ तैंतीस करोड़, और बाकी ये प्रोविजन है, इनकम टैक्स का प्रोविजन है, अदर्स का प्रोविजन है, ये सब मिला के सोलह हजार संतावन करोड़ का ये प्रोविजन है। तो दस हजार करोड़ जो है ये लगभग इनका NPA में प्रोविजन है।
और ये वाला स्क्रीन इंपॉर्टेंट नहीं है, इनमें सिर्फ सीडी रेशियो इंपॉर्टेंट है। सीडी रेशियो इनका है sixty eight point two two percent, sixty eight point two two percent है। और ये की रेशियो क्या होता है, इसमें से ज़्यादातर ये जो है की रेशियो में नेट इंटरेस्ट मार्जिन पूछता है। Net interest margin two point eight zero percent है, मतलब नेट इंटरेस्ट मार्जिन का ही होता है इंटरेस्ट इनकम और इंटरेस्ट एक्सपेंडिचर के बीच में जो डिफरेंस है और जो परसेंट अर्न हो रहा है उसको बोलते हैं नेट इंटरेस्ट मार्जिन। तो ये two point eight two percent याद रखिए, बाकी जो है ये समझने के लिए है। यील्ड ऑन एडवांसेस कितना है, seven point two two percent. इसका मतलब क्या समझे Raju Nayan ji, yield on advances seven point two two percent है। इसका मतलब ये हुआ कि बैंक ने जितने सारे लोन दिया है उस सारे लोन पे अगर इंटरेस्ट रेट कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो रहा है, सात दशमलव दो दो परसेंट है। समझ में आ गई बात? यील्ड एंड एडवांसेस का मतलब ये है कि लोन किसी को सात परसेंट पे लोन देते हैं, किसी को किसी को ग्यारह परसेंट पे लोन देते हैं, लेकिन ओवरऑल जो यील्ड एंड एडवांसेस आ रहा है वो कितना आ रहा है, सेवन पॉइंट टू।
एवरेज एवरेज एडवांस का एवरेज हो गया सर।
हाँ, सेवन पॉइंट टू टू, मतलब समझ लो बैंक एज ए होल वो जो भी लोन दे रहा है उस पर जो रेट आ रहा है वो seven point two two percent ही आ रहा है, भले ही किसी को ग्यारह परसेंट पे लोन दे रहा होगा, लेकिन bank as a whole seven point two two आ रहा है। और कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट कितना आ रहा है, देखो cost of deposit three point nine five percent, मतलब समझ लो किसी को एफडी कर रहा है तो एफडी में सिक्स परसेंट इंटरेस्ट दे रहे हैं, सेविंग में कितना इंटरेस्ट देते हैं आप लोग, आज मैडम ने पढ़ाया भी है सेविंग में, हम्म, कितना देते हैं,
हमारे यहाँ तो two point six five percent चल रहा है सर।
टू पॉइंट सिक्स फाइव है, किसी में टू पॉइंट नाइन जीरो है, तो ये सेविंग का है। तो ये देखो ये थ्री पॉइंट नाइन फाइव है सब मिला के जितने भी डिपॉजिट
लगभग चार परसेंट का अंतर है सर।
हाँ, तो ये, ये जो है आपका, अ, थ्री पॉइंट नाइन जीरो परसेंट है। तो इस तरह से वो आपको कॉस्ट ऑफ डिपॉजिट और ये यील्ड एंड एडवांस निकाला जाता है। चलिए तो और अगला इंपॉर्टेंट क्या है देख लेते हैं, इन्वेस्टमेंट। इन्वेस्टमेंट बिल्कुल आपको देखने की जरूरत नहीं है, इन्वेस्टमेंट से सवाल नहीं पूछता है, इससे भी सवाल नहीं पूछता है। एसेट क्वालिटी, एसेट क्वालिटी से सवाल पूछता है, वो भी नेट NPA, ग्रॉस NPA. तो नेट NPA तो आपने देख ही लिया, नेट NPA आपका है two point eight six percent, two point six five percent net NPA, और आपका ग्रॉस NPA seven point five one percent. और प्रोविजन कवरेज रेशियो तो बड़ा धांसू है, eighty four point one seven percent. और स्लिपेज रेशियो, स्लिपेज कितना स्लिपेज होता है, देखो बहुत कम स्लिपेज हुआ भाई, हैं राजू नैन जी, इनका स्लिपेज तो देखो point three eight percent slippage ratio है, मतलब स्लिपेज को रोक के रखा है, हम्म, बहुत कम है, तो एक परसेंट भी नहीं है।
हम्म बहुत कम है सर।
मतलब इनका ग्रॉस, ग्रॉस अगर NPA देखेंगे, देखो ग्रॉस NPA तो कम हुआ है ना, इसलिए स्लिपेज परसेंट मैनेज हो गया, समझ रहे हैं। ये देखो मतलब मार्च में था कितना ग्रॉस NPA, साठ हजार करोड़, अभी कितना हुआ
जी जी।
पचपन हजार छः सौ, पाँच हजार करोड़ तो इसमें इन्होंने रिकवरी कर लिया होगा या अपग्रेड कर लिया, तो ये स्लिपेज रोक लिया एकदम नए वाले, है ना। तो ये एक अच्छा सिग्नल है। प्रोविजन कवरेज रेशियो आपका अच्छा है और नेट NPA भी बहुत अच्छा है, two point six five percent. अब इनमें से ये वाला स्क्रीन बिल्कुल देखने की ज़रूरत नहीं है, ये वाला स्क्रीन नहीं पूछ सके, नहीं पूछेगा। ये वाला स्क्रीन भी देख चुके हैं, इसमें क्या इंपॉर्टेंट है, आपको ग्रॉस NPA देखना है seven point five one, net NPA देखना है टू पॉइंट सिक्स फाइव, ये बिल्कुल नहीं देखना है। कैपिटल शेयर होल्डिंग ये नेशनलाइज बैंकों में नहीं पूछता है कैपिटल कितना है, कई बैंक में एक आध बार सीधे सीधे कैपिटल पूछ दिया है कैपिटल कितना है ये, लेकिन बाकी जगह सी आर ए आर पूछता है। C R A R fourteen point one, fourteen point eight zero percent है मार्च में, fourteen point nine zero percent है मार्च में, जबकि ये ग्यारह परसेंट होना चाहिए, ग्यारह परसेंट, ग्यारह दशमलव पाँच शून्य परसेंट होना चाहिए, इनका है fourteen point nine zero percent. तो इस स्क्रीन में से ये शेयर होल्डिंग पैटर्न में ये तो नहीं पूछता है, शेयर होल्डिंग पैटर्न इसको भी नहीं देखेंगे तो चलेगा, लेकिन अगर सीखने के लिए देख लीजिए। इसमें गवर्नमेंट का शेयर कितना है, आपके बैंक में गवर्नमेंट का शेयर कितना होता है राजू नैन जी?
हमारे यहाँ तो सर फिफ्टी सेंट्रल गवर्नमेंट का और फिफ्टीन स्टेट गवर्नमेंट का और थर्टी फाइव स्पॉन्सर बैंक का होता है सर।
हम्म। ओके गुड। यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट का sixty two point nine three percent है और बाकी ये सारा देखिए ये है ना, इंश्योरेंस कंपनीज का, म्यूचुअल फंड का, एफ आई का, रेसिडेंट का। ये रेसिडेंट का मतलब ये जो I P O वगैरह निकालते हैं ना, तो नाइन पॉइंट सेवन ये रेसिडेंट इंडिविजुअल का है, स्टाफ का है और ये अदर्स का है, ये सब I P O से निकाला गया है। ये यहाँ से शेयर पैटर्न है, तो ये शेयर पैटर्न है, ये भी इम्पोर्टेंट नहीं है फिर भी जानकारी के लिए। और इन्वायरमेंटल सोशल गवर्नेंस, तो इसमें कुछ अचीवमेंट्स रहते हैं, इनके प्रैक्टिसेस रहते हैं उसके बारे में कि कैसा इन्वायरमेंट दिया बैंक ने, कैसा इनका प्रशासनिक सेटअप है। जैसे बैंक ने इन्होंने thirty nine R Sethi, twenty seven R U, R U D Sethis, ये सारे रूरल सेंटर्स में जो ट्रेनिंग सेंटर्स होते हैं, rural self employment training institutes हैं, इनके बारे में जानकारी है, लेकिन ये भी इम्पोर्टेंट Examination के दृष्टिकोण से नहीं है। डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क ज़रूर इम्पोर्टेंट है कि आपकी कितनी ब्रांचेज हैं, कितने एटीएम्स हैं, ये जानना बहुत ज़रूरी है। तो इनके ब्रांचेज देखिए आठ हज़ार नौ सौ सत्तावन ब्रांचेज हैं और आठ हज़ार नौ सौ सत्तावन ब्रांचेज जनरल ब्रांचेज हैं, कुछ स्पेशलाइज हैं। तो टोटल डोमेस्टिक ब्रांचेस नौ हज़ार सात सौ चौंतीस हैं और बीसी पॉइंट है आठ हज़ार नौ सौ छः। क्या बीसी पॉइंट है इनके हैं? जितना ब्रांच है उतना बीसी पॉइंट है इनके। इनके देखो जनरल ब्रांचेस हैं आठ हज़ार नौ सौ सत्तावन समझ रहे हो इसका मतलब, समझ रहे हो राजू नैन जी? जितनी ब्रांचेस हैं सब ब्रांच में एक एक तो बीसी है। <laughs> है ना? जितने ब्रांच है उतने बीसी है।
बिल्कुल सर।
तो आठ हजार नौ सौ संतावन ब्रांचेस हैं, ये जनरल ब्रांचेस हैं, और स्पेशलाइज ब्रांच सात हजार सात सौ सतहत्तर है, तो टोटल ब्रांचेस होंगे नौ हजार सात सौ चौंतीस। और तीन ओवरसीज ब्रांचेस हैं, विदेश में शाखाएँ हैं, New York, London, Dubai. New York, London, Dubai में तीन ओवरसीज ब्रांचेस हैं। बीसी पॉइंट है इनके आठ हजार नौ सौ छः। टोटल बैंक के आउटलेट हो गए सब मिला के अट्ठारह हजार छः सौ छः सौ तिरालीस करोड़। तो इनके ब्रांचेस कितने हो गए राजू नैन जी?
टोटल ब्रांच इनका जनरल ब्रांच सर हो गया आठ हजार नौ सौ संतावन और स्पेशलाइज्ड ब्रांच हो गया सर सात सौ।
नहीं, टोटल आउटलेट्स अगर हाँ, ब्रांचेस अगर टोटल बोले तो आठ हजार नौ हजार चौंतीस प्लस तीन है ना, तो नौ, तीन ओवरसीज ब्रांचेस हैं, डोमेस्टिक ब्रांच नौ हजार सात सौ चौंतीस है, तीन विदेशी शाखाएँ हैं, और इनका बीसी पॉइंट है आठ हजार नौ सौ छः।
जी।
तो टोटल आउटलेट्स देखेंगे तो अट्ठारह हजार छः सौ तिरालीस आउटलेट्स हैं। आउटलेट्स मतलब जैसे वहाँ से बिजनेस के लिए सेवाएँ विस्तारित की जाती हैं। तो अट्ठारह हजार छः सौ तिरालीस ब्रांचेस मिलके, आउटलेट मिलके कितना बिजनेस करते हैं? अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ का बिजनेस करते हैं। अठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़, मतलब समझ लो कि एक जो अट्ठारह हजार छः सौ सैंतालीस अगर आउटलेट्स हैं और इनका बिजनेस है अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन और इनके आउटलेट हैं अट्ठारह हजार छः सौ तिरालीस, तो एक आउटलेट जो है लगभग सौ करोड़ का बिजनेस कर रहा है। कितना? सौ करोड़ का बिजनेस कर रहा है। एटीएम इनके दस हजार आठ सौ सत्रह करोड़ एटीएम है। रिसाइकलर मतलब तेरह सौ इक्यानवे। रिसाइकलर का मतलब क्या होता है? ऐसे एटीएम जहाँ पर वो डिपॉजिट भी होता है और वही पैसा विड्रॉल के लिए यूज किया जाता है, उसको बोलते हैं रिसाइकलर। और ये थोड़ा स्ट्रक्चर दिया है, रूरल में कितनी शाखाएँ हैं, तीन हजार थर्टी वन परसेंट रूरल में है, सबसे ज़्यादा रूरल में है। विदेश की शाखाएं ये न्यूयॉर्क, लंदन, दुबई, हो सकता है इससे सवाल पूछ ले कि कौन सी ओवरसीज शाखा नहीं है, यहाँ पर दे देगा सिंगापुर, तो सिंगापुर को टिक लगा देंगे, सिंगापुर विदेशी शाखा नहीं है। तो ये डिजिटल फुटप्रिंट, डिजिटल वाला फुटप्रिंट तो अभी बहुत पूछता है, लेकिन बिजनेस फिगर में ये कुछ बहुत ज़्यादा अचीवमेंट हो गया रहता है उसको पूछता है। इनका देखिए इंटरनेट Banking के लिए प्रोग्रेस कितना दिया है, मोबाइल Banking के लिए प्रोग्रेस कितना दिया है। हालाँकि promotion के दृष्टिकोण में ये सवाल जो है नहीं पूछा जा रहा है अभी। तो <clears throat> ये है कुछ सब्सिडरीज और एसोसिएट के बारे में जरूर सवाल पूछा है। अभी पिछला एक Examination हुआ था, आपने देखा होगा बैंक ऑफ बड़ौदा के लिए, उसमें पूछा था ना कि कौन सा सब्सिडरीज है कौन सा एसोसिएट है, तो इसलिए पूछा था, तो इसीलिए इनको जानना बहुत जरूरी है।
हाँ पूछा था सर।
कि सब्सिडरीज कौन से हैं, कौन कौन से सब्सिडरीज हैं। तो देखिए केनरा बैंक के और उनमें उनका शेयर पैटर्न भी दिया है। तो Canara Robeco asset management company ARC होगा ये, Canara bank security limited, Canara bank Tanzania limited, can bank computer services, ये जो है सब्सिडरीज हैं। और syndicate bank services, can bank financial services, can bank factors, ये सारे आपको याद रखने पड़ेंगे। फिर ये आता है आपके कुछ ये स्पॉन्सर बैंक हैं इनके। केनरा बैंक के देखो ग्रामीणा बैंक कौन स्पॉन्सर है, आंध्रा प्रगति ग्रामीणा बैंक, ये स्पॉन्सर हैं, तो इसलिए इनका शेयर होल्डिंग पैटर्न कितना है बताओ राजन जी। ग्रामीणा बैंक में स्पॉन्सर अगर कोई है तो कितना उसका share share holding pattern रहता है?
Fifteen fifteen percent sir.
नहीं नहीं, फिफ्टीन परसेंट तो राज्य सरकार रखता है, थर्टी फाइव परसेंट रखता है।
हाँ फिफ्टीन राज्य सरकार सर और फिफ्टी सेंट्रल गवर्नमेंट और thirty five sponsor bank sir.
तो स्पॉन्सर बैंक है इसलिए देखो ये ग्रामीणा बैंक, आंध्रा प्रगति ग्रामीणा बैंक का ये इन्होंने पैंतीस परसेंट रखा है। कर्नाटक ग्रामीण बैंक का पैंतीस परसेंट, केरला ग्रामीण बैंक का पैंतीस परसेंट, कर्नाटका विकास ग्रामीण बैंक का पैंतीस परसेंट। ये ये क्या है, ग्रामीणा बैंक के स्पॉन्सर हैं। फिर बाकी ये जो सब्सिडरीज हैं, सब्सिडरीज हैं और कैन फाइनेंस होम में इसमें थर्टी परसेंट है, कॉमर्शियल इंडो बैंक मास्को में ये फोर्टी परसेंट है, ये एसोसिएशन होगा। और बाकी ऊपर वाले जो हैं वो सब्सिडरीज हैं और ये स्पॉन्सर हैं, इनमें स्पॉन्सर हैं इसलिए इनका परसेंटेज थोड़ा कम है। <clears throat> तो मोटा मोटी अगर आप देखेंगे तो इनका बिजनेस का क्राइटेरिया जो है, ग्लोबल बिजनेस है अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार पाँच सौ छप्पन करोड़ और ग्रोथ अगर देखेंगे बिजनेस का तो eight point three nine percent, advances इसमें देखेंगे तो सात लाख इकतालीस हजार एक सौ सैंतालीस crore, growth nine point seven seven percent, deposit दस लाख छियासी हजार पाँच सौ तेरह crore, growth seven point four seven percent, CASA देखिए पैंतीस दशमलव आठ आठ परसेंट और आपका P C R eighty four point one seven percent, net N P A two point six five percent और आपका सी आर ए आर जो है fourteen point nine zero percent. इतना अगर हमारे साथी याद रख लेते हैं तो उनका काम बन जाएगा। promotion exam के दृष्टिकोण से आप जो चीज़ यहाँ पे हमने रिपीट किया उतने को याद कर लीजिएगा, आप जो है उससे जुड़े हुए सवाल आएंगे तो उसका सामना कर पाएंगे। और बिजनेस की बात करें तो रेंज पूछा जा रहा है, तो रेंज आएगा तो अट्ठारह लाख सत्ताईस हजार से उन्नीस लाख छप्पन हजार, क्योंकि अभी उन्नीस लाख अंठावन हजार करोड़ उनका बिजनेस है सितंबर में, और अभी दिसंबर क्वार्टर अभी खत्म हुआ है तो इसका रिजल्ट आने में दस पंद्रह दिन लगेगा। तो ये इतने बड़े बैंक का आप जो हैं बिजनेस देख पाए होंगे और आप सीख पाए होंगे।
सर सब्सिडरी सब्सिडरी और होल्डिंग क्या होता है सर? थोड़ा सा दो मिनट में बता दीजिए सर एग्जाम्पल के साथ सर।
सब्सिड सब्सिडरी में क्या होता है मैं बता दूँ। सब सब्सिडरी में क्या होता है, जो उनमें वही मालिक होता है। क्या होता है? वही मालिक होता है। और एसोसिएशन में क्या होता है, वो उसका हिस्सा होता है, मतलब उसके सारे सब्सिडरी में क्या होता है, उसके सारे डिसीजन जो है बैंक खुद लेती है। किसमें? सब्सिडरीज में। सब्सिडरी मतलब सिस्टर कंसर्न है, ठीक है। राजू नयन जी, सब्सिडरी का मतलब ये होता है, जैसे आप पूरे स्क्रीन पर जाएंगे, जितने भी सब्सिडरीज होते हैं उनमें उनका कैपिटल पूंजी लगाता है, वो पूंजी वही लगाया है बैंक ने। लेकिन जो एसोसिएशन होता है या स्पॉन्सर होता है, उसमें क्या होता है, पूंजी पूरा नहीं लगाता है, उस पूंजी में दो तीन लोग मिले थे, उसमें एसोसिएशन होता है। तो सब्सिडरी में मतलब उसका मालिक ही वही है, उसका डिसीजन पावर वही रहेगा। और एसोसिएशन में बहुत सारे मालिक होते हैं। तो सब्सिडरीज के लिए इसको इस तरह से समझ लो। आप क्या अ, समझ गए अभी मेरी बात को?
और होल्डिंग सर?
होल्डिंग मतलब उसका कुछ कैपिटल रखा हुआ है, वो मालिक नहीं है उसका। हम्म सब्सिडरी एंड जो होल्डिंग है, तो उसमें उसका कुछ हिस्सा रखा हुआ है, बाकी वो उसका मालिक नहीं है, है ना। तो ये बात है।
जी सर।
सब्सिडरीज का मतलब होता है कि एक, मान लीजिए मैं बता रहा हूँ, सब्सिडरीज में होता है उसका हंड्रेड परसेंट कैपिटल जो है वो खुद स्वामी होता है। और एक होल्डिंग कंपनी का मतलब होता है एक ऐसा संगठन होता है जो ये इंटरेस्ट रखता है कि मैं उस कंपनी का इतना शेयर इकट्ठा कर लूं कि उसको मैं उसको चला लूं, उसका स्वामी बन जाऊं। इसको मतलब होल्डिंग कंपनी होता है। होल्डिंग कंपनी, होल्डिंग कंपनी को अगर आप समझोगे तो इस तरह से समझ लो कि एक होल्डिंग कंपनी मतलब वो पेरेंट कंपनी होता है। पेरेंट पेरेंट कंपनी मतलब होल्डिंग का मतलब हुआ कि उसका नियंत्रण उसके हाथ में हो, इतना होल्डिंग हो। अगर सरल भाषा में समझा दें आपको, तो आपका बैंक है मान लीजिए, तो इसमें इतना शेयर उसका हो कि उसका नियंत्रण उसके पास आ जाए, तो कितना होता है वो? लगभग इक्यावन प्रतिशत भागीदारी हो गया तो क्या हो जाता है? इक्यावन परसेंट भागीदारी होगा तो कितना होता है राजू नैन जी?
होल्डिंग
वो होगा,
वो वो तो मालिक हो गया सर।
हम मालिक हो गया। तो होल्डिंग का मतलब यही हुआ कि एक होल्डिंग कंपनी एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें वो उस उस कंपनी को नियंत्रित करने का इंटरेस्ट रखता है, मतलब उसको संचालित करने का उसको अधिकार प्राप्त हो जाता है। और जो सब्सिडरीज होते हैं ना, वो स्वामी होते हैं, उनके सब्सिडरीज होते हैं, स्वामी होते हैं। मतलब एक जैसे केनरा बैंक है, तो केनरा बैंक का सब्सिडरीज मतलब अगर कोई इंश्योरेंस का कोई चीज खोल लिया तो उसमें पूंजी किस कौन कौन लगाएगा आप बताओ? सब्सिडरी केनरा बैंक लगाएगा, तो उसमें सौ रुपये खर्चा आएगा तो पूरा सौ रुपये केनरा बैंक लगाएगा ना।
केनरा बैंक लगाएगा।
तो वो हो गया सब्सिडरी, केनरा बैंक की सब्सिडरीज है।
तो केनरा बैंक इसमें क्या हो गया सर? सब्सिडरी हो गया। और होल्ड होल्डिंग हो गया सर जो इंश्योरेंस कंपनी बना।
होल्डिंग हो गया। मान लीजिए मान लीजिए किसी दूसरे कंपनी के साथ कोई सा कैश मैनेजमेंट के साथ उनका इक्यावन प्रतिशत हिस्सा खरीद लेता है, होल्डिंग कर लेता है, तो नियंत्रण उसका रहेगा, लेकिन नाम वो किसी दूसरे का है, तो वो उसका शेयर इक्यावन परसेंट है, तो वो उसका नियंत्रण रख लिया तो होल्डिंग कंपनी होगा। लेकिन वो
होल्डिंग होल्डिंग कौन कहलाएगा सर? केनरा बैंक कहलाएगा या जो दूसरे?
केनरा बैंक कहलाएगा, क्योंकि केनरा बैंक कहलाएगा। लेकिन क्या वो कंपनी केनरा बैंक से निकल के बनी है क्या? नहीं बनी है ना, बाहर से कंपनी है, उसमें एसोसिएट हुआ, उसका नियंत्रण पा गया ये, तो ये होल्डिंग कंपनी होगा और उसका संचालन करने का नियंत्रण पा गया। लेकिन सब्सिडरीज कंपनी में ये आएगा कि सब्सिडरी कंपनी में जो hand off hand off control होता है सब्सिडरी कंपनी में, वो उसका स्वामी हो जा हो सकता है, और उसका जो मैनेजरियल अथॉरिटी होता है वो समान होते हैं, मतलब एक दूसरे के जो प्रबंधकीय प्राधिकरण होता है वो जुड़ा होता है, मैनेजरियल अथॉरिटी जो है उस कंपनी के साथ जुड़ा होता है। ठीक है, ये होल्डिंग और सब्सिडरी का अंतर है। तो इस पूरे अगर सेशन में से अगर ध्यान दिए तो क्या समझ में आया? ये देखो टेम्परेचर है कितना है अभी, हमें टेम्परेचर कितना दिख रहा है, कितने बजकर कितने मिनट पर देखिए, हम्म दिख रहा है राजू नयन जी?
दिख रहा है सर, दिख रहा है। Nine nine degree nine degree Celsius पे हैं सर आप।
वाह, कितना दिख रहा है? हाँ, मैं नाइन डिग्री सेल्सियस पे हूँ। मैं मेरे यहाँ हीटर चल रहा है, पैर के पास हीटर रखा हुआ है रूम में, तो रूम टेम्परेचर हमने मेंटेन करके रखा है। रूम टेम्परेचर वो भी कितना, चौदह पंद्रह, उससे ज़्यादा नहीं, चौदह पंद्रह तक है अभी, है ना। और वैसे एटमॉस्फेयर में अभी नाइन परसेंट का टेम्परेचर है, और ये साढ़े ग्यारह का टेम्परेचर था। अभी देखते हैं ज़रा अभी कितना हुआ है, अभी ताज़ा देखते हैं।
अभी तो और कम होगा सर।
अभी भी नाइन है, नाइन है। वैसे कम जो है सेवन हो जाता है, सिक्स हो जाता है, सबसे कम जो है सिक्स हो जाएगा ये। और सिक्स लगभग दो बजे के आसपास सिक्स हो जाएगा, दो बजे के आसपास इसमें दिखा रहा है।
तो उससे बढ़िया तो सर आपका रायपुर है सर।
हाँ, रायपुर गर्म रहता है, रायपुर गर्म रहता है, और ये भोपाल जो है काफ़ी ठंडा रहता है, दिल्ली के बराबर ठंडा है, मतलब सोचो कितना ठंडा है। हम्म और ये अच्छी जगह भी है यहाँ पर। हम्म आपके यहाँ कितना है, बारह डिग्री है अभी?
बारह है सर।
चलिए बहुत बढ़िया। तो इसको पढ़िए जरा, ये जरा एक शुभ विचार लिखा हुआ है, इसको पढ़िए जरा।
हम्म
आपको आपसे ज्यादा कोई और प्रेरित नहीं कर सकता, इसलिए अपनी क्षमता को पहचाने।
हम्म। समझ गए?
ये ये कहता है सर कि आपको खुद से ज्यादा और कोई नहीं समझा सकता है, खुद से ज्यादा कोई नहीं उत्साह, खुद से ज्यादा कोई प्रेरित नहीं कर सकता, इसलिए आप अपनी क्षमता को पहचानें।
हाँ। हम्म। यस। हाँ, आपको आप किसी से कम नहीं भांपना है। आपको हर चीज में अपनी दक्षता को पहचानना है, अपनी क्षमता को पहचानना है। आप बताओ, रात भर हम पढ़ सकते हैं, दूसरा आदमी भी पढ़ सकता है ना, और उसके बाद भी आप वो हर एक काम अच्छे से दक्षता से कर सकते हो, क्योंकि आपका बिलीफ सिस्टम तगड़ा है। तो आप खुद प्रेरित होइए अपने आप को कि मैं अच्छा दिख सकता हूँ, मैं सुंदर दिख सकता हूँ, मैं सफल हो सकता हूँ, मैं अच्छा काम कर सकता हूँ, मैं अच्छा अध्ययन कर सकता हूँ, मैं चीज़ें सीख सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ। तो ये प्रेरणा जो है आपके अंदर खुद होना चाहिए और ये आपसे ज़्यादा कोई प्रेरित नहीं कर सकता। एक पावर डेवलप करिए खुद ब खुद कि मुझे क्या करना है और मुझे कौन सा रास्ते पर चलना है। तो अपनी क्षमता को पहचानिए। सभी क्षमतावान साथी हैं। हैं, हनुमान था ना क्षमतावान, जिस दिन पहचान गया उड़ने लग गया। ठीक उसी तरह हम लोग भी हनुमान हैं। जिस दिन हम अपनी क्षमता को पहचान जाएँगे हम समंदर लांग देंगे। अभी तो समंदर के किनारे खड़े हैं, ठीक है। तो इसी अच्छे विचार के साथ हम आपसे विदा लेते हैं। और ताबड़तोड़ सेशन हो रहा है, इसका कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है?
सर सर हमारे बैंक का सर कुछ करिए सर।
आपके बैंक का भी करेंगे। आपका Examination डेट अट्ठाईस तारीख को है क्या?
हाँ, अट्ठाईस को है सर।
ठीक है, इस वीकेंड से करेंगे। दो दिन का और सेशन बचा है, सेंट्रल बैंक का इंटरनल खत्म हो जाएगा, फिर उसके बाद हम लोग जो है दूसरे बैंक का करेंगे, आपका भी करेंगे।
तो sir next next week sir अ, हमारे बैंक के नाम कर दीजिए सर नेक्स्ट वीक।
कर देंगे, कर देंगे, है ना। अभी दो दिन का सेशन है क्योंकि अभी सेंट्रल बैंक का ताबड़तोड़ चल रहा है सेशन, है ना। तो काफी कुछ तो सीखने मिल रहा होगा उनसे भी, उस सेशन से। जब बाकी सेशन होते हैं थोड़ा बहुत Banking का तो उसमें भी आता है ना, सीखने मिल रहा है ना।
जी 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 सर।
चलिए, तो आज विदा लेते हैं, फिर मुलाकात करेंगे कल। आप भी थोड़ा रेस्ट कर लीजिए, भगवान को प्रार्थना करके रेस्ट करिएगा। भगवान से ये प्रार्थना करिएगा कि भगवान मैंने ये जो समय, हाँ मैंने जो ये समय इन्वेस्ट किया है जनहित में और समाज की भलाई में इसका उपयोग करूँगा।
शक्ति तो उन्हीं से मिलती है सर.
मुझे जो आपने शक्तियाँ दी उसका उपयोग मैं अच्छे कार्यों में करूँगा, अपने परिवार की सुरक्षा में करूँगा और समाज कल्याण में करूँगा। इसलिए मेरी रक्षा करना, मेरा साथ देना और मुझे सही मार्ग दिखाते रहना, ऐसी प्रार्थना करके आप आराम कर लीजिएगा। आपका जरूर सफलता मिलेगी और आपको आपको भगवान का आशीर्वाद भी मिलेगा। चलिए आपसे विदा लेते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। Good night, thank you so much.
Good night sir, good night sir.
Night.
Good night sir.
Good night.